हरे कृष्णा। श्री कृष्ण की कहानियों की ओर से आप सबको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। दीपावली पांच दिनों का त्यौहार है। यह त्यौहार भारत, श्रीलंका, सिंगापुर और अन्य कई देशों में मनाया जाता है। दीपावली उजाले का त्यौहार है। माना जाता है कि दीप जलाने से जीवन के अंधकार मिट जाते हैं। नरकासुर प्रज्ञादिशपुर का राजा था, जो वर्तमान नेपाल में है। वो देवताओं के लिए बड़ा खतरा था। भूदेवी का पुत्र और ब्रह्मा जी की घोर तपस्या कर एक वरदान प्राप्त किया था। उसे उसकी माँ के सिवा और कोई भी मार नहीं सकता था। देवता उसके अत्याचार से हताश हो श्री कृष्ण के पास जाकर प्रार्थना करते हैं। तब श्री कृष्ण सत्यभामा जी को लेके नरकासुर से युद्ध करने पहुँचे। सत्यभामा जी भूदेवी का अवतार है। युद्ध में एक तीर कृष्ण जी के पैर पर लगा। तीर को निकालने के लिए वो झुके तो सत्यभामा जी को लगा कि भगवान गिर गए। क्रोध में आकर सत्यभामा जी ने तीर निकाला और नरकासुर पर चलाया। नरकासुर ने सोलह हजार देव पत्नियों को बंदी बना रखा था। तीर लगते ही नरकासुर भस्म हो गया। तब सत्यभामा जी और कृष्ण जी ने सोलह हजार देव पत्नियों को कैद से मुक्त कराया। भगवान ने प्रातःकाल नरकासुर वध के बाद तेल से स्नान किया। इसीलिए आज भी दिवाली वाले दिन सुबह तेल स्नान करने की प्रथा है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।